आई बी की एक रिपोर्ट आई है केंद्र सरकार की एक बहुत बड़ी खुफिया एजंसी है जासूसी एजंसी केंद्र सरकार ने गुजरात में उस एजंसी को भेज के एक सर्वे कराया जरा पता करके आओ गुजरात में कौन जीत रहा है किसकी हवा है किसकी सरकार बन रही है सरकारी एजंसी है हमारी नहीं है आई बी ने केंद्र सरकार को रिपोर्ट दी है कि आने वाले चुनाव में गुजरात में दिसंबर में आम आदमी पार्टी की सरकार बनने जा रही है यह मैं नहीं कह रहा खुफिया एजंसी की रिपोर्ट कह रही है गुजरात सरकार हर साल धाई लाख करोड रुपे खर्च करती है धाई लाख करोड रुपे बाप रे बाप धाई लाख करोड मैं आप से पूछना चाहता हूँ आपके गाउं में 27 साल में कोई सडक बनी कोई स्कूल बना कोई अस्पताल बना किसी को दवादारू दी इनोंने कोई काम कराया इनोंने कोई काम नहीं कराया इनोंने मैं भाव विभोर हो जाता हूँ आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि जब सरकार बनेगी हम अपना एक-एक वादा एक-एक गारंटी एक-एक वादा पूरा करेंगे हम जो कहते हैं वो करते हैं अभी जैसे भगवन्तमान साब ने बताया हम अगर चार गारंटी देते हैं तो पांच काम करके दिखाएंगे तीन नहीं करेंगे कम नहीं करेंगे ज्यादा काम करके दिखाएंगे यहां जितने लोग आई हुए हैं जो जो लोग बदलाव चाहते हैं जरह हाथ खड़े कौन-कौन बदलाव चाहता है कौन-कौन परिवर्तन जाता है सब लोग जाते है तो मैं आपके लिए खुश खबरी लेके आया हूँ आई-बी की एक रिपोर्ट आई है आई-बी मतलब एक खुफिया एजंसी है सरकार की केंद्र सरकार की एक बहुत बड़ी खुफिया एजंसी है जासूसी एजंसी केंद्र सरकार ने गुजरात में उस एजंसी को भेज के एक सर्वे कराया जरा पता करके आओ गुजरात में कौन जीत रहा है किसकी हवा है किसकी सरकार बन रही है सरकारी एजंसी है हमारी नहीं है आई बी ने केंद्र सरकार को रिपोर्ट दिये कि आने वाले चुनाओं में गुजरात में दिसंबर में आम आदमी पार्टी की सरकार बनने जा रही है यह मैं नहीं कह रहा खुफिया एजंसी की रिपोर्ट कह रही है लेकिन उस रिपोर्ट में लिखा है कि आम आदमी पार्टी की 94-95 सीट आ रही है अभी किनारे पे है बस थोड़ी सी जीत है जीत रही है आम आदमी पार्टी लेकिन 2-3 सीट से जीत रही है अब आपको जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी सबको दो तिन सीट से नहीं कम से कम 40-50 सीट से जीत होनी चाहिए होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए मेहनत करनी पड़ेगी मेहनत करनी पड़ेगी जो भी मान साब ने भी कहा इशुदान भाई ने भी कहा कि 40 दिन रहेगा ये 50 दिन रहेगा चनाव के अब थोड़ी सी अगर धक्का मारेंगे जोर का धक्का मारेंगे तो पंजाब के और दिल्ली के रेकॉर्ड तूट जाएंगे गुजरात में इतनी सीट आनी चाहिए तो अब सरकार तो बनने जा रही है मेहनत करेंगे करेंगे की नहीं करेंगे मेहनत सरकार तो बनने जा रही है एक दिसंबर को सरकार बनेगी आम आदमी पार्टी की सबसे पहला काम क्या करेंगे ध्रश्टा चार खतम करेंगे गुजरात से मेरे को कोई बता रहा था एक M.L.E. है जब वो चुनाव लड़ा गुजरात का M.L.E. है पिछला चुनाव जब वो लड़ा उसकी चार एकड जमीन थी एकड ही बोलते हैं यहां पर गुजराती है चार एकड जमीन थी आज पांच साल के बाद उसकी एक हजार एकड जमीन हो गई एक हजार एकड कहां से आई कहां से आई है ना सबका यही आल है सारे मेले मंतरी संत्री यह जितने हैं लूट लिया इन लोगों ने कहते हैं सरकार घाटे में चल रही है सरकार घाटे कहां जा रहा है सारा पैसा गाटे में क्यों चल रही है आप लोग इतना टैक्स देते हो आप लोग सवेरे उठके शाम तक रोटी खाते हो उस पे टैक्स दूद पिते हो उस पे टैक्स पंखा चलाते हो उस पे टैक्स साबून इस्तेमाल करते हो इतना टैक्स देते हो आप लोग गरीब से गरीब आदमी टैक्स देता है कहां जाता है सारा पैसा गुजरात सरकार हर साल धाई लाख करोड रुपे खर्च करती है धाई लाख करोड रुपे बाप रे बाप धाई लाख करोड मैं आप से पूछना चाहता हूँ आपके गाउं में 27 साल में कोई सडक बनी कोई स्कूल बना कोई अस्पताल बना किसी को दवादारू दी इन्होंने कोई काम कराया इन्होंने कोई काम नहीं कराया इन्होंने 27 साल में इन्होंने कोई काम नहीं कराया ये हर साल धाई लाख करोड रुपे मौल्या अपनी बीवी के नाम जमीन बेटे के नाम जमीन दादे के नाम बच्चे के नाम जो पैदा ने हुआ उसके नाम भी जमीन खरीद लिए मैं आप से पूचना चाहता हम यह सारा पैसा इन से वापस लेना चाहिए कि नहीं लेना आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी एक-एक पैसा इनसे वापस लेंगे एक-एक पैसा करेगा सीधा जेल जाएगा वो अभी पंजाब के अंदर हमारा एक अपना मंत्री कुछ गड़बड कर रहा था हमारा अपना मंत्री सेहत मंत्री हेल्थ मिनिस्टर तो भ्रष्टचार खतम करेंगे खूब पैसा बचेगा खूब पैसा बचेगा खूब पैसा बचेगा खूब पैसा बचेगा पैसे की कम ही नहीं है पैसे अब बहुत है सरकारों के पास बहुत पैसा इनके पास उस पैसे से क्या करेंगे सबसे पहले आपके बिजली मुफ्त करेंगे करनी चीए की नहीं करनी चीए एक मार्च के बाद महंगाई बहुत हो रही है मेरे पस बहुत लोग आते हैं गुजरात से कहते हैं कि सर बहुत महंगाई हो गई घर का खर्चा नहीं चल रहा बच्चे पालने को पैसे नहीं है हर चीज महंगी होती जा रही है आमदनी बढ़ती नहीं है सैलरी तंखा बढ़ती नहीं है दिल्ली के अंदर और पंजाब के अंदर हमने लोगों की बिजली मुफ्त कर दी और जितनी पुराने बिल थे पुराने जैसे किसी का 70 अजार बकाया था, किसी का 80 अजार बकाया था, किसी का 1 लाख बकाया था पुराने सारे बिल माफ कर दिये, अभी बिजली मुफ्त कर दी तो लोगों के जीरो बिल आते हैं दिल्ली के अंदर और पंजाब के अंदर जीरो जीरो दिल्ली में लगबग 42 लाख लोगों के जीरो बिल आते हैं पंजाब में 50 लाख घरों के जीरो की बिल आते हैं गुजरात के अंदर जीरो बिल चाहिए की नहीं चाहिए एक मार्च के बाद से नोट कर लो एक दिसंबर को सरकार बनेगी दो तिन महीने लगेंगे सारी कारवाई पूरी करने में एक मार्च से गुजरात के लोगों के जीरो बिजली के बिल आया करेंगे ये दोनों पार्टियां मेरे को खूब गाली दे रही हैं कह रही है के एजरीवाल फ्री की रेवड़ी बाट रहा है के एजरीवाल फ्री बिजली क्यों देता है के एजरीवाल फ्री बिजली क्यों देता है गुजरात के मुख्यमंत्री को विजली फ्री मिले तो कोई बात नहीं, गुजरात के जनता को 300 इनिट विजली मुफ्त मिल जाये तो इनको मिर्ची लगती है, अगर मुख्यमंत्री को बिजली फ्री मिलती है मंत्री को बिजली फ्री मिलती है तो जंता को मिलनी चीए की नहीं मिलनी चीए आपको बिजली मुफ्त देंगे एक मार्च से आपका बिजली का बिल जीरो आया करेगा दूसरा काम करेंगे 18 साल से उपर की जितनी महिलाएं हैं जितनी बेटियां, जितनी बेहने, जितनी माएं हर महिला के अकाउंट में हर महीने एक एक हजार उपर डलवाया करेंगे जितनी महिलाएं बैठी हैं, जितनी अपने परिवार में सब लोग बोल देना 18 साल से उपर की जितनी महिलाएं है अगर उनका बैंक अकाउंट नहीं है तो बैंक अकाउंट खुलवा ले सरकार बनने के बाद हर महिला के अकाउंट में हर महीने एक-एक हजार उपर डाला करेंगे ये लोग इस पर भी मेर को खुब गालियां देते हैं कहते हैं महिलाओं को पैसे देने की क्या जरूरत है दोस्तों आपको भी पता होगा आप बहुत सारी लोग मैं देख रहा हूँ बहुत गरीब परिवारों के हैं कई ऐसी बेटियां है पैसे की कमी के कारण उनकी पढ़ाई छूट जाती है कॉलिज के पैसे देने की नहीं है पिता जी के पास बस का किराया देने के लिए नहीं है पिता जी के पास अगर उस बेटी के जेब में हजार उपे जाएंगे तो वो अपनी पढ़ाई पूरी कर लेगी, कर लेगी की नहीं कर लेगी, कितनी ऐसी बहने हैं, महंगाई की वज़े से वो अपने बच्चों को दूद नहीं पिला पाती, वो अपने बच्चों को सबजी नहीं खिला पाती, वो अपने बच्चों को ठीक से पढ़ा नहीं पात एकाउंट में देंगे मैं सभी महिलाओं को कहना चाहता हूं हवे तमारे चिंदा करवाने जरूरी न थी तुम्हारों भाई आवी गए अच्छे दिल्ली में हमने सरकारी स्कूल बहुत शांदार कर दिये सरकारी स्कूलों में गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं जिनके पास पैसे नहीं होते वो अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में भेजता है पहले दिल्ली के सरकारी स्कूलों की बहुत बुरी हालत थी जैसे गुजरात के सरकारी स्कूलों की बुरी हालत है चटे टूटी पड़ी थी दिवारें टूटी पड़ी थी सरकारी स्कूलों का बहुत बुरा आल था पहले दिल्ली में आज हमने सरकारी स्कूल इतने शांदार इतने शांदार बना दिये अब एक ही डेस्क पे जज का बच्चा, आयस अफसर का बच्चा और रिक्षे वाले का बच्चा एक साथ बैठ के पढ़ते हैं अब मजदूर का बच्चा इंजीनियर बन रहा है, रिक्षे वाले का बच्चा डाक्टर बन रहा है, किसान का बच्चा वकील बन रहा है, गरीबों के बच्चे अब शानदार नौकरियां मिल रही है उन बच्चों को, ऐसे ही तो अपना भारत आगे बढ़ेगा जब अच्छ कि बड़ाई मिलेगी, गुजरात के अंदर भी शिक्षा अच्छी करेंगे, गुजरात के भी सारे सरकारी स्कूल ठीक करेंगे, गुजरात के अंदर खूब सारे नए सरकारी स्कूल खोलने हैं, और इतनी अच्छी विवस्था कर देंगे, दिल्ली में अब प्राइवेट स श्कूल भेजेंगे सारे जने लेकिन अगर फिर भी जो लोग प्राइवेट स्कूल में भेजना चाहें अभी मेरे को पिता चला प्राइवेट स्कूल वालों ने गुंडागर्दी मचा रखी है कभी भी फीस बढ़ा देते हैं उट पटंग फीस लेते हैं ये प्राइवेट स्कूल वालों को ठीक करेंगे दिल्ली में साथ साल से प्राइवेट स्कूल वालों को हमने मनमानी फीस नहीं बढ़ाने दी गुजरात में भी इनकी फी से निकाल के सरकारी स्कूल में भरती कराओगे दिली में हमने एक कम और किया आज अगर अपने घर में कोई बिमार हो जाए और थोड़ी सी बड़ी बिमारी हो जाए घर के जेवर बिक जाते हैं घर की जमीन बिक जाती है सब कुछ बिक जाता है और फिर भी पता नहीं आदमी बचता है नहीं बचता सरकारी अस्पतालों का हाल बुरा है ना दवाइयां मिलती है ना टेस्ट होते है ना मशीने कांग गरती है पहले दिली में भी यही आल था दिली में हर गाओं के अंदर हर महले के अंदर हमने महला कलिनिक खोल दिये एक M.B.S. डॉक्टर बिठा दिय सारी दवाईयां फ्री सारे टेस्ट फ्री सारा इलाज मुफ्त हुआ बड़ी बिमारी ओ तो बड़े बड़े सरकारी नए खूब सारे अस्पिताल बना दिये शांदार अस्पिताल प्राइवेट से भी ज़्यादा अच्छे हस्पिताल अब हमने दिल्ली के अंदर दिल्ली की दो करोड जंता का हर आदमी का इलाज हमने मुफ्त कर दिया चाहे अमीरो चाहे गरीबो गुजरात के अंदर होना चाहिए की नहीं होना चाहिए गुजरात में भी करेंगे खूब सारे नए सरकारी अस्पताल खोलेंगे हर गाउं के अंदर मैंने पूरा हिसाब लगाया है गुजरात में 20,000 महला क्लिनिक खोलेंगे गाउं के अंदर आपका सारा इलाज मुफ्त होगा भगवान ना करे आपके घर में कोई बिमार हो लेकिन अगर आपके घर में कोई बिमार होता है चिंता मत करना आपका बेटा आपका इलाज कराएगा मेरे को राजनीती करनी नहीं आती मेरे को गुंडागर्दी करनी नहीं आती मेरे को भरष्टाचार करना नहीं आता मेरे को स्कूल बनाने आते हैं मेरे को अस्पिताल बनाने आते हैं अगर गुंडागर्दी चाहिए उन लोगों को वोट दे देना 27 साल से देते आयो ब्रश्टाचार चाहिए लफंगई चाहिए उनको वोट दे देना अपने बच्चों के लिए स्कूल बनवाने हो अपने परिवार के लिए अस्पताल बनवाने हो तो मेरे पास आ जाना मैं बनवा दूँगा मेरे पास कुछ नहीं है मैं एक आम आदमी हूँ हमारी पार्टी के पास कुछ नहीं है भगवन्तमान साब भी भककड आदमी है साथ साल में हमने केवन लोगों की दुआएं कमाई है जिन गरीबों के बच्चों को हमने अच्छी शिक्षा दिये जिन गरीबों के परिवारों का हमने इलाज करा दिया फ्री में इलाज करा दिया जान बचाली जिनकी वो हमें खूब आशीश देते हैं खूब आशिरवात देते हैं खूब दुआएं देते हैं उन्हीं की दुआओं का असर है, यह छोटी सी पार्टी, पहले दिल्ली जीत गई, फिर पंजाब जीत गई, अब गुजरात जीतेंगे, क्यूंकि लोगों का काम कर रहे हैं भगवान का काम कर रहे हैं धर्म का काम कर रहे हैं पुन्य का काम कर रहे हैं यही तो पुन्य हैं यही तो हमारा धर्म कहता है गरीबों की सेवा करो वही काम कर रहे हैं आम लोगों की सेवा कर रहे हैं आप लोगों में से कौन-कौन बेरोजगार है ज़रा हाथ खड़े करो सारी बेरोजगार है मेकेनिकल इंजीनियर वो बता रहे हैं इंजीनियर हैं फिर भी बेरोजगार है बेठो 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 मैंने एक टीवी में देखा इनका बहुत बड़ा नेता उससे पत्रकार ने पूछा कि सर बेरोजगार ही बहुत है इतने लोग बेरोजगार हैं अब क्या कर रहे हैं पता है क्या बोला कहता है ये लोग निकम्मे हैं ये लोग काबिल नहीं है इसलिए बेरोजगार है मेरे को इतना गुसा है एक तो तुम रोजगार नहीं दे सकते और उपर से तुम हमारे लोगों को निकम्मा बोलते हो इतना हिंकार आ गया तुम्हारे अंदर इतना घमंड आ गया तुम्हारे अंदर अरे निकम में हमारे बच्चे नहीं है निकम में तुम्हारे बच्चे निकम में फिर भी चेर्मेन बन जाते हैं MLA बन जाते हैं इनको टिक्टे दिला देते हो बड़ी-बड़ी कंपनियों के मालिक बन जाते हैं हमारे बच्चों को एक मौका तो देखे देखो तुमारे बच्चों को पीछे छोड़ देंगे मैं आपको मौका दूँगा मैं आपको मौका दूँगा मैं आपके बच्चों को रोजगार दूँगा मैं युवाओं को रोजगार दूंगा दिली में मैंने बारा लाख बच्चों को रोजगार दिलाएं बारा लाख बच्चों को पंजाब में अभी भगवंत मानने सत्रा बीस हजार हो गई अब तो बीस हजार से जादा बीस हजार से जादा छे महीने हुए अभी इसको बने सुख्य मंत्री 20,000 से ज्यादा सरकारी नौकरिया दे दी इन्होंने हमारी नियत साफ है हमें पता है कि आम आदमी का घर कितनी मुश्किल से चलता है बेरोजगारी के अंदर क्या तकलीफ होती है हम देना चाहते हैं दे और जब तक रोजगार नियों मिलेगा बेरोजगारी हो आको तीन हजार रुपे बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा और जैसा मैंने बताया हम इतने सारे स्कूल खोलने वाले हैं इतने सारे अस्पताल खोलने वाले हैं इतने मोहला क्लिनिक बनाएंगे इतना काम करेंगे दस लाख सरकारी नौकरिया नई निकलेंगी गुजरात के अंदर नई दस लाख सरकारी नौकरिया आपके बच्चों को मिलेंगी दस लाख सरकारी नौकरिया मिलेंगी और पेपर नी फूटने देंगे पेपर जितने पेपर अभी तक बचे हैं फरवरी के महिने में तलाटी का पेपर करा देंगे और जुलाई के महिने तक उनकी पोस्टिंग करा देंगे मेरे को पता चला है मैंने पूरी लिस्ट बना रखी अगले साल का शिड्यूल टेट का पेपर, टेट का पेपर, पुलिस में भरती के पेपर सारे जितने पेपर है एक साल के अंदर सारे पेपर करा देंगे कोई पेपर नहीं भूटेगा, अगर कोई पेपर भूटा उसको पकड़के 10 साल की जेल होगे, उसको बक्षेंगे नहीं किसी बहाले पर एक मैं ये देख रहा था, पूरे गुजरात में भी मैं घूम रहा हूँ, आपके इलाके में भी मैं घूमा, सारी सडकें तूटी पड़ी हैं, तूटी पड़ी हैं कि नहीं पड़ी हैं, सारी सड सब्げet टूटी पढ़िए सारी सदके टूटी पढ़िए कि ढूती है कि कुछ सुथ बढ़ी सड़के कर दी कर दी कर Eck मैं अगया नियुक्ба तरुफ सफर तेन घंटे लग से आज यह सारी सड़के बनाएंगे इमांदारी से जब सरकार होगी खूब पैसा बचेगा उस पैसे से सारी आपकी सड़के भी बनाएंगे जो जो जरूरी वाली सड़के हैं वो पहले छे महिने में बना देंगे फिर धीरे-धीरे करके बाकी दो-तिन साल के अंदर सारे गुजरात की सड़के ठीक करा देंगे बहुत सारे किसान आए हुए यहां पे पंजाब में भगवन्तमान साब ने पांच फसलों पे MSP दे दिये MSP अभी तक क्या होता था सरकार MSP तैकर देती थी लेकिन उसका कोई मतलब नहीं था उस पे तो माल बिक्ता नहीं था उस पे तो फसल बिक्ती नहीं थी तो इन्हों ने ये कह दिया कि अगर मार्केट में MSP पे आपकी फसल ना भी के तो सरकार आपकी फसल खरीदेगी आपको MSP का दाम दिलवाया जाएगा बगवंतमान साब ने पांच फसलों पे गेहूं, चावल, कपास, नर्मा और मूंगदाल इन पांच फसलों पे पंजाब में MSP दे दी आपकी अगर किसी भी किसान की फसल मार्केट में इस से कम रेट पे बिकती है, वो सरकार को बेच के आ जाता है, सरकार खरीदी है, अनिवारे, जरूरी है सरकार को खरीदना आपको भी हम शुरूर 5 फसलों से करेंगे फिरेकर के सारी फसले 5 फसले हम सरकार मनते ही 5 फसले हम MSP देंगे गेहू, चावल, चना, मुफली, कपास यह 5 फसलों पे गुजरात के अंदर हम MSP देंगे आपको अगर मार्केट में इस से कम रेट मिले MSP पे सरकार के पास आ जाना सरकार आपकी फसल खरीदेगी MSP के उपर 12 घंटे बिजली देंगे अभी रात को आती है कभी आती है कभी नहीं आती है दो पहर के अंदर 12 घंटे आपको बिजली देंगे सिचाई की विवस्था करेंगे कई साल हो गए अभी तक नर्मदा का पानी नहीं पहुचा चारो तरफ सिचाई की विवस्था करेंगे दिल्ली के अंदर और अब पंजाब के अंदर हमने प्रती हेक्टेर अगर फसल बरबाद हो जाए सरकार प्रती हेक्टेर पचास हजार रुपए प्रती हेक्टेर उसके एकाउंट में एक महिने के अंदर जमा करा देती है होना चाहिए नहीं होना चाहिए ये गुजराच में भी लागू करेंगे अयोध्या में अगले साल भगवान श्री राम का मंदिर बनके तयार हो जाएगा कौन-कौन मंदिर देखने जाना चाहते है सब लोग जाना चाहते है लेकिन आना, जाना, खाना, पीना, रहना बड़ा महंगा है है कि नहीं है और पूरे परिवार को ले जाओ तो बहुत खर्चा होता है दिल्ली में हमने एक स्कीम चालू की है दिल्ली वालो को मैं फ्री में अयोध्या जी के रामचंदर जी के दर्शन करा के लाता हूँ स्पेशल ट्रेन जाती है दिल्ली से उस ट्रेन में सारे रामभक्त होते हैं लोगों का आना जाना खाना, पीना, रहना सब कुछ आपके घर से लेके जाते हैं घर से लेके जाते हैं अयोध्या जी में रामचंदर के दर्शन कराते हैं वापस घर छोड़ के आते हैं सब कुछ फ्री होता है जब ट्रेन जाती है मैं उनको छोड़ने जाता हूँ जब ट्रेन वापस आती है मैं train पर उनको लेने जाता हूँ जितने लोग जाते हैं जब वापस आते हैं इतना अशिरवात देते हैं वो लोग इतना आशिरवात देते हैं कई बुजुर्ग लोग कहते हैं कहते हैं जी बस जिंदकी की आखरी तमनाती पूरी हो गई यह भगवान उठा भी ले तो किसी च करा के लाएंगे एक मैं देख रहा था गुजरात के अंदर सड़कों पर गाये का बहुत बुरा हाल है गाये तो हमारी माता है कि इन लोगों ने गाएं की रक्षा के लिए और गाएं के रख रखाव के लिए कुछ नहीं किया दिली में हम 40 रुपए प्रती गाएं गौशाला वालों को देते हैं उनकी रक्षा करने के लिए उनका खयाल रखने के लिए उनके खाने पीने के लिए गुजरात में हमारी सरकार बनेगी प्रती गाएं 40 रुपे गुजरात के अंदर भी देंगे ताकि गौमाता की रक्षा की जा सके और गौमाता को जगे जगे सड़कों के उपर अम यह आप लोगों से पूछना चाहता हूँ यह मेरे उपर मेरे को खूब गालियां देते हैं सारे केजरिवाल फ्री की रेवडी बातता है हर बच्चे को हमारे देश में फ्री शिक्षा मिलनी चाहिए की नहीं मिलनी चाहिए हर बंदे को अच्छा इलाज फ्री में मिलना चाहिए की नहीं मिलना चाहिए हर घर को फ्री बिजली मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए ये मेरा क्यों विरोध करते है ये क्यों विरोध करते हैं क्यों कहते हैं फ्री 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 नहीं होना चाहिए मैं कहता हूँ स्कूल बनाऊंगा कहते हैं स्कूल नहीं बनने चाहिए मैं कहता हूँ अस्पताल बनाऊंगा कहते हैं अस्पताल नहीं बनने चाहिए मैं कहता हूँ फ्री बिजली दूँगा यह कहते हैं फ्री बिजली नहीं होने चाहिए इनको यह डर लगता है कि अगर यह फ्री में दे दिया सब कुछ तो इनके लूटने के लिए पैसा नहीं बचेगा है कि नहीं है रोज गालियां देते हैं मेरे को और दोनों पार्टी कठी ओगालियां देती हैं दोनों पार्टी कठी हो गई है इनको लूटने अगर कोई कहे ना फ्री गड़ड़ है फ्री रेवड़ी नहीं होनी चाहिए समझ लेना उस आदमी की नियत खराब है, उसके मच में खोट है, वो आदमी भरश्टाचारी बहुत है। इस फ्री घड़बड है। समझ लेना नियता बदमाश है। पूरे गुजरात के अंदर इस टाइम एक आंधी चल रही है बदलाव की, यहां भी इतने सारे लोग आई है, मेरे कहल से एक लाक से ज़्यादा लोग होंगे आज इस सभा के अंदर, आज इनको बीजेपी वालों को नींद तो नहीं आती, पूरे गुजरात में बदलाव की आंधी चल रही है, और जब से आई बी की रिपोर्ट आई है, कि आम आदमी पार्टी की सरकार बन रही है, यह बीजेपी और कॉंग्रेस की सीक्रेट मीटिंग होने लग गई है, खूब सीक्रेट मीटिंग हो रही है दोनों के निताओं की, क कि कुछ भी करो ये आम आदमी पार्टी नहीं आने चाहिए कुछ भी करो दोनों रात को मीटिंग करते हैं बारा बज़े मीटिंग होती है इनकी और सवेरे दस बज़े एक पार्टी वाला नेता कहेगा केजरी वाल कमीना हैं दूसरा कहेगा केजरी वाल ठग है फिर दो तीस वो दूसरी पार्टी वाला काईगा केजरी वाल महाठ आगे एक ही भाषा में गाली देते हैं दोनों एक ही भाषा में जैसे रात को मीटिंग में तै करके आयों कि आज ये वाली एक पार्टी वाला काईगा केजरी वाला तंकवादी है दूसरा काईगा केजरी वाल खाल इस्तानी हैं दोनों ये की भाषा इस्तेवाल करते हैं ये की भाषा इस्तेवाल करते हैं दोस्तों इनकी चाल समझ लेना कॉंग्रेस के चक्कर में मत पढ़ना कॉंग्रेस की दस से भी कम सीट आ रही है सर्वे में और दस से कम सीट आ रही है और ये दस भी नहीं बचने वाले चुनाव के बार ये दस भी चले जाएंगे BJP में Congress को एक भी vote नहीं पढ़ना चाहिए सारे vote Congress के आमादमी पार्टी को पढ़ने चाहिए अपने घर में भी आसपास बोल देना सारे vote आमादमी पार्टी को पढ़ने चाहिए और अब ये चुनाव आपने लड़ना है मेरे पास पैसे नहीं है मैंने साथ साल दिल्ली के सरकार इमानदारी से चलाई है मेरे पास भी अकाउंट में पैसे नहीं है मेरी पार्टी के पास भी नहीं है आप लोगों को अपने बच्चों के भविशे के लिए चुनाव लड़ना पड़ेगा तो सबसे पहला काम करना पड़ेगा अभी ये खतम होते ही अपने अपने फोन निकाल लेना फोन निकाल के वाटसेप में जितने लोग हैं सब को मैसेज भेज देना कि भाई इस बार मैं तो आम आदमी पार्टी को दे रहा हूं तू भी दे दे अपने बच्चों के भविशे के लिए बोलो करोगे अभी आदे घंटे के अंदर सारे कर लेना वाटसेप के उपर सब को मैसेज भेज दो और अपनी डीपी बदल लो सारे जने अपनी डीपी में आम आदमी पार्टी का लगा लो मंजूर है फिर वो करना है जो इशुदान भाई ने का कि अपने अपने गाउं में अपने अपने महले में कम से कम सो लोगों के पास जाके घर घर जाना पड़ेगा देखो सो लोगों के पास जाके बोलना पड़ेगा कि आम आदमी पार्टी को वोट देना है जाड़ों को वोट देना है मंजूर है भारत मतगी निशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निसर दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेयर करे, लाइक करे, कमेंट जरूर करे